हाज जी फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब आज फ्रेंट्स आपके लिए एक नई investment के साथ फिर से आ चुके हैं, आज हम आपके लिए जो investment लेके आए हैं वो बिसिकली residential plotting की रहने वाली है, फ्रेंट जैसे आपको पता है राजपुरा जो है इन फ्यूचर आने वाले टाइम के अंदर एक स्मार्ट शिटी बनने जा रहा है तर राजपुरा दिविच ओंवाले समें दिविच रेट चूने तिगने नसराण गे क्योंकि पारत दिविच बारा सन अती शेरं दिविच राजपुरा नों चूने के है राजपुरा के अंदर जो निया और कॉरीडर कॉनसेप्ट आने वाला है. इंडॉस्ट्रियल प्लोटिंग बहुत जदा आरी है राजपुरा के अंदर. तो फ्यूचर का आसपक्ट क्या है, वहाँ पे इंडॉस्ट्री होगी, लोग होंगे working class लोग होंगे तो उनको रहने के लिए कुछ ना कुछ residential zone चाहिए ही चाहिए और अगर मैं बात करूं इंडस्ट्रियल से compare करूं मैं residential तो 20 और 80 का ratio है 80% वहाँ पे इंडस्ट्रियल है और 20% residential है तो residential आप idea लगा सकते हैं इंडस्ट्रियल की पर्शंट रेजिडेंशल है तो appreciation 100% आएगी आएगी रिजर्विंग ओफ रहने वाली रहने वाली है लगबग इसके अंदर चार चार पांट पांच एकड़ के तो सिरफ पार्क आने वाले हैं मेगा टाउंशिप इसका इसलिए नाम पड़ता है और प्लाट साइज की बात कूंँ तो सबसे मिनीमम प्लाट साइज देट सोगज 200 दाइसो और 300 के प्लाट से रहने वाले हैं और बेसिकली जो यह नसेस्टी यह कवर करती है सारे के सारे जो इंडरेस्ट्रियों से और कोई काम कर रहे है मैंजर लेवल पे हैं नीची लेवल कर दो हरे बंदे को यहां पे कवरिंग मिलती है फीचर के अंदर तो हम यही उमीद करेंगे कि आप हमारे यह साथ इस वीडियो में बने रहे हैं आगे चलके अभी मैं बताता हूं आपको कि इसके अंदर हम क्या प्राइज हमारी साइट के साथ ही जो राजपुरा पर आपके लिए तो आपको अगर थोड़ा सा भी आप इंट्रस्टीड है